इस टाइम अगर आप आईसीसी की टेस्ट रैंकिंग्स देखेंगे तो जिस प्लेयर का नाम ऑलराउंडर्स की लिस्ट में सबसे ऊपर है तो वो नाम है Ravindra Jadeja का। हाँ, Ravindra Jadeja जो कि इंडिया के इस टाइम नंबर वन Allrounder है। और अगर आपके मन में कभी भी सवाल आए कि Ravindra Jadeja number one Allrounder कैसे बन गए, मतलब और भी प्लेयर हैं जो उनसे बेहतर हैं। आप रविचंद्रन अश्विन को देख लीजिए जो कि Ravindra Jadeja के साथ कदम से कदम मिलाकर चलते हैं, अच्छी बॉलिंग करते हैं, अच्छी बैटिंग करते हैं, पर वो नंबर दो पर हैं। इसके अलावा अगर आप वर्ल्ड क्रिकेट देखेंगे तो बेन स्टोक्स का नाम याद आएगा, शाकिब अल हसन का नाम याद आएगा, बहुत सारे प्लेयर्स का नाम आएगा। तो जडेजा नंबर वन पे क्यों है? तो देखिए, कभी भी ये सवाल आपके मन में आए तो एक बार जडेजा को बस Test Cricket खेलते देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि Ravindra Jadeja क्यों Test Cricket के नंबर वन Allrounder है। अब कानपुर टेस्ट के चौथे दिन वैसे तो जडेजा ने ज्यादा बॉलिंग नहीं की, सिर्फ एक विकेट चटकाया, लेकिन वो एक विकेट काफी था Ravindra Jadeja को एक और वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने के लिए, क्योंकि अब Ravindra Jadeja fastest Asian allrounder बन चुके हैं जिसने 3000 से ज्यादा रन्स बनाए हैं और 300 से ज्यादा विकेट चटका दिए हैं, Fastest Asian. इसके अलावा अगर ओवरऑल वर्ल्ड की बात करें तो सिर्फ दूसरे Allrounder हैं जिन्होंने सबसे कम इनिंग्स में तीन सौ, तीन हजार से ज्यादा रन्स बनाए हैं और 300 से ज्यादा विकेट्स लिए हैं। इस लिस्ट में सबसे ऊपर नाम है इंग्लैंड के लेजेंडरी इयान बॉथम का, जिन्होंने 72 इनिंग्स में 3000 से ज्यादा रन बनाए थे और 300 से ज्यादा विकेट लिए थे। इसके बाद दूसरे नंबर पे अब जडेजा का नाम आ गया है जो 74 टेस्ट मैचेस खेले हैं। तीसरे नंबर पे नाम आता है इमरान खान का, चौथे नंबर पे नाम आता है कपिल देव और रिचर्ड हेडली का, और अगले नंबर पे नाम आता है शॉन पोलक का। ये उन लेजेंडरी प्लेयर्स की लिस्ट है जो कि प्रोबेबली वर्ल्ड क्रिकेट के सबसे बड़े ऑलराउंडर्स हैं। ये सारे वो ऑलराउंडर्स हैं जिन्होंने Test Cricket में 3000 से ज्यादा रन बनाए हैं और 300 से ज्यादा विकेट्स लिए हैं। अब जडेजा की अगर टेस्ट करियर की बात करें तो 74 टेस्ट मैचेस, लगभग 3122 रन और 300 के करीब विकेट्स। इसके अलावा रविचंद्रन अश्विन वो भी इस रिकॉर्ड को पार कर चुके हैं, 102 टेस्ट मैचेस उन्होंने खेले हैं, 3662 के करीब रन है और 604 टेस्ट विकेट है। इसके अलावा इंडिया के कपिल देव ने भी ये काम किया है, 131 टेस्ट में कपिल देव ने 5248 रन बनाए हैं। इसके अलावा उनके विकेट्स कॉलम की बात करें तो 434 विकेट्स उनके पास हैं। खैर, इस लिस्ट में कुछ और लेजेंडरी प्लेयर्स की बात करें तो शेन वॉर्न ने 145 टेस्ट में 3154 रन बनाए और 708 विकेट लिए। इसके अलावा अगर स्टुअर्ट ब्रॉड की बात कर लें तो 167 टेस्ट मैचेस में 3662 रन और 604 टेस्ट विकेट्स। ये वो लेजेंडरी ऑलराउंडर्स की लिस्ट है जिनकी लिस्ट में जडेजा का नाम शामिल हो चुका है। इसके अलावा अगर लेफ्ट आर्म स्पिनर्स की बात करें, यानी Test Cricket में सबसे ज्यादा विकेट चटकाने वाले लेफ्ट आर्म स्पिनर्स की, तो उसमें जडेजा का नाम अब तीसरे नंबर पे आ चुका है। सबसे ऊपर है रंगना हेराथ जिन्होंने 433 विकेट लिए हैं। दूसरे नंबर पे है डेनियल विटोरी जिनके पास तीन सौ बासठ विकेट है, और तीसरे नंबर पे अब जडेजा का नाम आ चुका है जिनके पास 300 से ज्यादा विकेट है। इसके अलावा अगर आप जडेजा का टेस्ट करियर देखेंगे तो पता चलेगा कि वो कई प्रॉपर बॉलर्स को बॉलिंग में टक्कर देते हैं और प्रॉपर बैट्समैन को बैटिंग में टक्कर देते हैं।
अब आपको जानकर हैरानी होगी कि Ravindra Jadeja ने 300 टेस्ट विकेट लिए हैं 23 की एवरेज से, और जो इंडिया के एक लेजेंडरी बॉलर रह चुके हैं अनिल कुंबले, उन्होंने 300 विकेट लिए थे उनतीस की एवरेज से। तो सोचिए, कहने को Ravindra Jadeja एक Allrounder है, लेकिन वो बॉलिंग में अनिल कुंबले को बीट करते हैं और सेम उनकी बैटिंग के साथ भी है। इस टाइम आप जडेजा का अगर टेस्ट एवरेज देखें तो वो चौंतीस का है। दूसरी तरफ अगर आप केएल राहुल को देखेंगे तो उनका भी नहीं है इतना टेस्ट एवरेज जितना Ravindra Jadeja का है। तो सोचिए एक ऐसा Allrounder जो कि बॉलर्स में, बॉलिंग में बॉलर्स को टक्कर दे रहा है और बैटिंग में बैटर्स को टक्कर दे रहा है, तो फिर तो जाहिर सी बात है ना कि टेस्ट रैंकिंग्स में नंबर वन Allrounder तो होंगे ही ना। इसके अलावा कानपुर टेस्ट एक बहुत रोमांचक मोड़ पे है। चौथे दिन जब टीम इंडिया खेलने उतरी तो कई बड़े रिकॉर्ड्स बनाए। फास्टेस्ट फिफ्टी सिर्फ तीन ओवर में इंडिया के पास है, फास्टेस्ट हंड्रेड टेन पॉइंट वन ओवर्स में इंडिया के पास है, फास्टेस्ट वन फिफ्टी देखें, टू हंड्रेड देखें, टू फिफ्टी देखें, ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं है अब जो टीम इंडिया के पास नहीं है। और यही वजह है कि अब जो कानपुर टेस्ट है वो एक रोमांचक मोड़ पर पहुंच चुका है और टीम इंडिया पूरी तरह से तैयार नजर आ रही है कि डे फाइव टीम इंडिया बांग्लादेश को टू जीरो से हरा देगी। लेकिन आप बताइए कि आपके हिसाब से Ravindra Jadeja इस टाइम Test Cricket के सबसे बड़े Allrounder हैं? आपको क्या लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर लें।